आप बैक टेस्ट करो या फिर आप जितना भी पीछे जाना है आप पीछे जाओ, ये चीज़ नोटिस करो जब भी, भी मार्केट कंसोलिडेट करता है ईएमए के आसपास, ईएमए के आसपास एक बॉम्ब फूटना बाकी है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे ईएमए के आसपास उसने टाइम पास किया, यहाँ पे you can see clearly time pass मतलब कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेट यहाँ पे नज़दीक करने के बाद इतना बड़ा फ्लो आया। हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम स्वप्निल है। तो आपके अपने यूट्यूब चैनल में आपका सभी का स्वागत है। तो बहुत टाइम के बाद हम लोग एक वीडियो बनाए। मैं सोचा कि गोल्ड काफ़ी टाइम से अभी देखा जाए तो अगस्त मंथ इतना अच्छा नहीं था, इतना क्लियर व्यू या फिर बड़े मूवमेंट्स हम लोग को दे नहीं रहा है गोल्ड। तो गोल्ड क्या करना चाहता है या फिर हम लोग को कब ट्रेड्स मिल सकते हैं, उन चीज़ों के बारे में हम लोग थोड़ा डिस्कस करेंगे। एंड टेक्निकल एनालिसिस डिस्कस करने से पहले काफ़ी लोग मेरे को पूछ रहे हैं कि एम एफ एफ जो फंडेड अकाउंट रहता था, जो मैंने भी यूज़ किया है काफ़ी टाइम, एक फर्स्ट टाइम तो मैं पास नहीं किया था, सेकंड टाइम मैंने पास करके चालू था, ऑन गोइंग प्रोसेस था, बट जब अब ये बंद हो चुका है तभी मैंने नहीं दिया था। अभी मैं जो यूज़ कर रहा हूँ, आपको पिछले वीडियो में पता है कि मैं बी स्पोक करके एक फंडेड प्रोग्राम यूज़ कर रहा हूँ, जिसका मैंने अभी भारी भरकम ऐसा पे आउट मैंने अब तक मारा नहीं है ना, मैंने उसमें उतना कमाया है। तो मैंने आपको सभी को बोला है कि अगर मुझे उस फंडिंग प्रोग्राम से अगर बड़ा पे आउट आ जाता है तो मैं बोल सकता हूँ कि it's safe, you can also use it, until then you have to wait. तो अभी चांसेस है कि ये महीने में या फिर अगले महीने में मैं एक अच्छा खासा, अ, अमाउंट बनाऊँ और मैं वो पे आउट मार सकता हूँ। तो ये सिंपल रहा। अभी फंडेड अकाउंट जिन लोग को पता नहीं है what is the funded account, उन लोग के लिए मैंने एक वीडियो बनाया है, वो डिस्क्रिप्शन में मैं डाल दूंगा। और जिन लोग को मेरा पर्सनल ब्रोकर, मतलब funded account is a different thing, और अगर मैं पर्सनल ब्रोकर के बारे में बात, मतलब फॉर एग्जांपल आपके पास दस लाख है, बीस लाख है, अगर आपको वो पैसा इन्वेस्ट करना है, एक ब्रोकर चाहिए जो सेफ है, trustworthy, तो अगर ऐसा कुछ आपको ब्रोकर चाहिए तो उसका भी मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। मेरा व्हाट्सएप नंबर है, मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जो भी क्वेरीज रहेगा आपको कि अगर आपको थोड़ा आप अनसेफ फील कर रहे हैं अबाउट योर MY BROKER, तो मेरे से आप बात कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये ब्रोकर में ऐसा कुछ प्रॉब्लम आया नहीं है मुझे, मैं डायरेक्टली बात करता हूँ अगर कुछ प्रॉब्लम आता भी है तो। तो जब पैसे वैसे का टेंशन मत लो, इट्स टोटली सेफ। जैसे मैं FOREX सिखाता भी हूँ, FOREX ट्रेन भी करता हूँ लोगों को। अगर आप मेरे से FOREX सीख रहे हो डेफिनेटली, और आप दूसरा ब्रोकर यूज़ कर रहे हो, जैसे कि एक्स वाई जेड में नाम नहीं लूँगा, अदर देन कबाना कैपिटल जो मैं यूज़ कर रहा हूँ, अगर आप इसके अलावा कोई भी ब्रोकर यूज़ कर रहे हो तो उसकी गारंटी या फिर trustworthy है कि नहीं मैं नहीं लूँगा। तो काफ़ी लोग को ये चीज़ क्लियर है, लेकिन कुछ नए नए लोग जुड़ते हैं तो पुराने वीडियोस देखते नहीं है, तो इसलिए मैं एक नया वीडियो में ये चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। So I hope the things are very clear to you. Cabana Capital जो ब्रोकर है वो मेरा है, और बाकी जितने भी ब्रोकर्स हैं I don't support them at all, ठीक है।
अगर आपको इन्वेस्ट करना भी है, कुछ पैसा आपके पास है और इन्वेस्ट करना है तो ये ब्रोकर में आप डाल सकते हो। अभी उसमें पैसे कैसे डाले, how to create an account, उसका भी मैंने एक वीडियो बना दिया है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँ, ठीक है। So without wasting our time, अभी हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, will definitely discuss what the technical is all about, कि गोल्ड का एक एक्चुअल स्ट्रक्चर क्या बन रहा है। अभी जो ट्रेड लाइन मैंने ड्रॉ किया इज द मैक्सिमम, मतलब जो स्ट्रॉन्गेस्ट ट्रेड लाइन है, मैं आपको दिखा भी रहा हूँ। तो ये ट्रेड लाइन है वो सबसे स्ट्रॉन्ग ट्रेड लाइन है। आपको भी ये चीज़ पता है कि गोल्ड का जो डेली टाइम फ्रेम है, सो मैं ये सारी चीज़ कट करके मैं मंथली से स्टार्ट करता हूँ। सो मंथली मेरे को क्या बता रहा है, मंथली मेरे को बता रहा है कि इट्स अ ट्रिपल टॉप। अगर आपको कितना थोड़ा सा भी नॉलेज रहेगा about the technicals, it's showing me कि मार्केट एक ट्रिपल टॉप बनाया है ऑलरेडी। अभी ट्रिपल टॉप होता क्या है, इट्स अ बेरिश पैटर्न, मतलब मार्केट एक दो और तीन पैटर्न बनाया है। अभी मार्केट का potential on monthly, monthly time frame ऐसा ज़रूरी नहीं कि कल होगा, मंथली मतलब बहुत टाइम लगेगा आने के लिए, you have to wait till the market, मतलब फर्स्ट उसको डेली पे कंफर्मेशन देना पड़ेगा एंड एवरीथिंग, फिर एच वन एच फोर, ऐसे हम लोग बात करते हैं। बट मंथली पे मेरे को दिखाई दे रहा है कि मार्केट का जो पोटेंशियल है वो यहाँ तक है, जो लोएस्ट, लोएस्ट पोटेंशियल, उसके पहले अगर पोटेंशियल है वो यहाँ पे है। So the strongest support for the market is this and the lowest support, मतलब इसके नीचे तो मार्केट जाएगा ही नहीं, इज दिस. तो this I market as eighteen eighteen, अगर आपको याद रहेगा या फिर तभी भी तो मैं एक, मैं अच्छा खासा एक वीडियो बना भी दूंगा, लेकिन मे बी आपको याद रखना चाहिए ये levels. And the top is market. तो जाहिर सी बात है, आप जब मार्केट आपको पता है यहाँ पे आने वाला है या फिर यहाँ पे आने वाला है, जाहिर सी बात है आप यहाँ पे बाय करना थोड़ा अवॉइड करोगे, you won't buy. But this is monthly time frame, तो हम लोग थोड़ा सा इस चीज़ को और डिटेल में देखेंगे। वीकली टाइम फ्रेम में मेरे को क्या दिखाई दे रहा है, वीकली टाइम फ्रेम पे आई कैन सी कि मार्केट का एज इट इज़ जो सपोर्ट हम लोग ने एटीन एटीन वाला किया है वो यहाँ पे है, फर्स्ट जो डेली का वीकली पे दिखाया जाए तो, and the one more support we have is on weekly is this, ठीक है। तो वीकली सपोर्ट में मेरे को ये भी दिखाई दे रहा है कि मेरा जो रेजिस्टेंस है मार्केट का वो यहाँ पे है, एंड मार्केट ने अगर ये प्रीवियस लो ब्रेक किया, अगर मार्केट ने ये प्रीवियस लो ब्रेक किया ऑन वीकली टाइम फ्रेम, तो डेफिनेटली मार्केट का जो पोटेंशियल है यहाँ तक आने का है, विच इज थर्टी पिप्स। यही सेम चीज़ हम लोग डेली पे भी देख सकते हैं। डेली पे अगर हम लोग ने ये सपोर्ट के बारे में बात किया तो ये सपोर्ट अगर ये ब्रेक करता है मार्केट तो नीचे आने के चांसेस है, because it has a very clean range. अभी when we talk about daily time frame, सिर्फ डेली के टाइम फ्रेम के बारे में बात कर रहे हैं, what do we see is we got a resistance at this point 1944 and we got a support at this and we got the maximum support नीचे की तरफ ये है। क्लियर है? मतलब ये बहुत ही सिंपल है आपको एनालाइज करने के लिए भी कि नीचे का सपोर्ट यहाँ पे है, डेली, डेली पे ये, ये सारी चीज़ें। अभी how will the market travel, अभी जब हम लोग ने मंथली टाइम फ्रेम देखा, मंथली टाइम फ्रेम पे कैसे चीज़ें दिखाई है, एक बहुत टॉप बनाया, दूसरा टॉप बनाया, तीसरा टॉप बनाया, सो ये मार्केट का एक रेजिस्टेंस है। अभी मार्केट नीचे आ सकता है, ये मंथली ने हम लोग को बताया। अभी मेरे को डेली क्या बता रहा है, market has a resistance at this point. Current market में market has to make a double top, मतलब on a very short time frame, मतलब जो हम लोग बात करेंगे, market has to create a double top. जब मार्केट ये डबल टॉप बनाएगा तब मार्केट का पोटेंशियल है नीचे आने का। अगर ये डबल टॉप बनाता नहीं है तो market has to break this support 1914 in order to come down at 1887। तो ये दोनों चीज़ आपको याद रखनी है। मेरे हिसाब से मार्केट का जो प्रोबेबिलिटी जो मैं बात कर रहा हूँ according to the price action and everything जो भी बात कर रहा हूँ, market has to create double top and this top के बाद मार्केट नीचे आ सकता है। फिलहाल के लिए market has a potential to go up till here, मतलब 17 पिप्स ऊपर की तरफ जा सकता है, 170 pips, and then market नीचे आ सकता है। And also if you talk about it's a bearish pattern, ठीक है, if you talk about the bearish thing, जो मेरा फिबोनाची है, फिबोनाची मेरे को क्या बता रहा है, फिबोना अभी आपको पता ही है, जितने लोग मेरे को पहले से जानते हैं, जो फिबोनाची मैं देखता हूँ और आप देखते हो डिफरेंट है। ये मेरा फिबोनाची है जो ऑब्वियसली मैं सिखाता हूँ और मैंने मॉडिफिकेशंस किए हैं और ये मैं ये फिबोनाची मेरा टारगेट देता है। तो what is the Fibonacci telling me is कि मार्केट का ये एक रिट्रेसमेंट है, मार्केट का फॉल रिट्रेसमेंट, अब ये मार्केट नीचे ही जाएगा, ये उसका रेजिस्टेंस है, टॉप मोस्ट रेजिस्टेंस, एंड ये उसका सपोर्ट है। In order to break this, ये सेम प्राइस एक्शन के हिसाब से ही हम लोग को बता रहा है, बस हम लोग को प्राइस एक्शन में हम लोग को टारगेट भी दे रहा है। 85 is the first target, second target 57, मतलब फिबोनाची को भी मैं अगर फॉलो करूंगा तो मेरे को बेरिश पैटर्न ही दिखाई दे रहा है। चलो ये चीज़ भी मैंने हटा दिया। Now look at the EMA जो मैं कंसिडर करता हूँ। ईएमए भी हम लोग को बता रहा है कि इट्स क्रिएटिंग अ रेजिस्टेंस। अभी इसके इसको 200 मूविंग एवरेज जो है उसके नीचे आने का, फर्स्ट टाइम उसने नीचे आया लेकिन उसने सस्टेन नहीं किया। एच फोर पे देखेंगे तो एच फोर हम लोग को क्या बता रहा है, H four is also showing us कि मार्केट उस रेंज। आप बैक टेस्ट करो या फिर आप जितना भी पीछे जाना है आप पीछे जाओ, ये चीज़ नोटिस करो जब भी, भी मार्केट कंसोलिडेट करता है ईएमए के आसपास, ईएमए के आसपास एक बॉम्ब फूटना बाकी है। आप देख सकते हो कि यहाँ पे ईएमए के आसपास उसने टाइम पास किया, यहाँ पे you can see clearly time pass मतलब कंसोलिडेट किया, कंसोलिडेट यहाँ पे नज़दीक करने के बाद इतना बड़ा फ्लो आया। तो अभी वो ईएमए के आसपास टाइम पास कर रहा है, विच मीन्स वो एक बड़ा बॉम्ब फोड़ सकता है। मतलब ये जो ट्रांस, ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि मैं बेरिश हूँ तो आप लोग भी बेरिश हो जाओ, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस में देता हूँ आप लोग को आइडिया आने के लिए। बट अगर ये ट्रांजैक्शन के हिसाब से अगर मैंने बात किया, सो जो डेली में हम लोग ने बात किया है, तो the first moment it should go up, ये ऊपर जाने के बाद उसको नीचे आने का, सो इट्स क्रिएट। तो अभी का प्रेडिक्शन क्या है, मेरा प्रेडिक्शन है कि दिस इज द सपोर्ट, ये सपोर्ट ब्रेक करने के बाद ही I will take the trade, ये सपोर्ट ब्रेक करने के बाद I will take a bearish trade. फिलहाल के लिए मैं ये रेजिस्टेंस ब्रेक करने पे ट्रेड लूँगा, विच इज़ दिस रेजिस्टेंस, जो मार्केट ने रेजिस्टेंस ब्रेक किया ही नहीं है। सो, फिलहाल के लिए यहाँ पे from nineteen twenty nine to nineteen fifteen it's no trading zone. मैं डेफिनेटली ये चीज़ को फॉलो करता हूँ और ऊपर की तरफ अप ट्रेंड हो सकता है अबाव 1929 और नीचे की तरफ 1916 के नीचे सेल हो सकता है। तो this is the pure price action. एक ट्रेडर एक मैक्स एनालिसिस आपको दे सकता है इस दिस। अगर मैं इस चीज़ में काफ़ी चीज़ों में घुसूँ, जैसे इलियट वेव का कैलकुलेशन लेके आऊँ, इलियट वेव के बारे में बताऊँ, तो इट विल गेट डर्टी, मतलब आपको नहीं समझ में आएगा, थोड़ा कॉम्प्लिकेट हो जाएगा, उतना आपको गरज भी नहीं है। जितने भी कोर्स में लोग हैं उन लोगों को पता रहेगा, लेकिन आप अभी समझाते बैठूंगा तो एक घंटा के ऊपर लगेगा। क्लियर एनालिसिस दे रहा हूँ। इवन इफ यू कैलकुलेट, मतलब ऐसा कुछ देख सकते हो तो मार्केट एक हेड एंड शोल्डर पैटर्न की तरह भी बना रहा है। So it's again a bearish movement, head and shoulders, left shoulder ये है, this is the head and this is the right shoulder. तो ये ब्रेकडाउन नीचे होगा तो डेफिनेटली ये नेक लाइन का पॉइंट दे सकता है, विच इज दिस 37, और नीचे की तरफ थोड़ा तो 37 यहाँ। सो फ्रॉम दिस पॉइंट मैं अगर कैलकुलेट करूँगा तो 31 यहाँ पे दिखा रहा है, लेकिन द टारगेट इज 37। लेकिन अगर मेरा यहाँ पे भी आया तो definitely I will exit the trades, definitely. So मैंने आपको दोनों व्यू बताया कि बुलिश में कब हो सकता हूँ, when once it breaks the 1929 with the H four closing, मतलब बड़ा वाला क्लोजिंग देगा तो ही। अगर वो ब्रेक नहीं कर पा रहा है तो इट्स कम्प्लीटली बेरिश, मतलब 10 चीज़ों बता रहा है हम लोग को जो बेरिश है और एक चीज़ बता रहा है जो बुलिश है। तो वी टॉक अबाउट प्रोबेबिलिटीज़, हम लोग को पता है कि हम लोग रिएक्ट कैसे करेंगे, मतलब अगर हम लोग का रेजिस्टेंस सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम लोग को कैसे ट्रेड करना चाहिए, फिबोनाची क्या बोल रहा है, एंड एवरीथिंग मैंने ये एनालिसिस दिया है। तो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आ रहेगा एंड आपको ये गोल्ड एनालिसिस करने में बहुत हेल्प हुआ रहेगा। जस्ट एक चीज़ याद रखना कि अगर एच वन एच फोर पे वो कंसोलिडेट हो रहा है ई एम ए, मेरे ई एम एस कौन से मैं वो बता नहीं सकता, बट वो अगर कंसोलिडेट हो रहा है तो एक बॉम्ब या फिर एक बड़ा मूवमेंट आने का बाकी है। आई होप कि आपको ये वीडियो समझ में आया। Take your trades very calmly, अच्छे से ट्रेड लो, आप थोड़ा ऐसा ओवर ट्रेडिंग मत करो। अगर आपको ट्रेडिंग नहीं आता है, आपको सीखना है या फिर कोई भी एक मेंटर पकड़ो, मैं ऐसा बोल ही नहीं रहा हूँ कि मेरे मुझे एज अ मेंटर पकड़ो और सीखो। एक मेंटर रहना लाइफ में बहुत ज़रूरी रहता है। तो तुक्के में या फिर बाय फ्लूक या फिर ओवर ट्रेडिंग स्कैल्पिंग करके ट्रेडिंग नहीं होता, you will end up losing your money. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, you will end up losing your money. So इससे अच्छा थोड़ा सीख लो, सीखने के बाद ट्रेड करो। इट्स इट्स कम्प्लीटली, मतलब अगर FOREX के अगर मैं बात करूंगा तो टेक्निकली बहुत ब्यूटीफुली फॉलो होता है। इंडियन मार्केट उतना टेक्निकली इतना फॉलो नहीं होता जितना forex follow. So this is great, आपको एक अच्छा प्लेटफॉर्म मिला है, यू मतलब आपको जितना कुछ करना है आप इस पर कर सकते हो। जस्ट थोड़ा सीखो और ओवर ट्रेडिंग मत करो, that's it. The whole thing is about the risk management, psychology, emotion, technical, स्किल्स, इसके बारे में ही है और कुछ भी नहीं। रेस्ट इज सपोर्ट रेजिस्टेंस हर किसी को आता है, टेक्निकल में हर कोई रहता है, लेकिन ये सारी चीज़ों पे रिस्क पे लोग ध्यान नहीं देते, रिस्क रिवॉर्ड, विनिंग रिवॉर्ड, ये सब, ठीक है। So that's it for today. अगर आपको ऐसे वीडियोस चाहिए, ऐसे वीकली वीडियोस चाहिए तो प्लीज़ कमेंट के थ्रू मेरे को बताना। ये वीडियो आपको कैसे लगा मेरे को कमेंट्स के थ्रू बताना, लाइक करना, सब्सक्राइब करना, it helps to grow the channel. अगर आपको काफ़ी चीज़ें कुछ डाउट्स है, मतलब कुछ पूछना रहेगा तो वो भी कमेंट्स के थ्रू पूछना, मैं डेफिनेटली जवाब दूंगा। मैं नेक्स्ट वीडियो में कवर करने का कोशिश करूँ। फिलहाल के लिए थैंक यू सो मच। ये एनालिसिस के बारे में अगर कुछ डाउट रहेगा तो मेरे को डेफिनेटली पूछना, ठीक है। तो थैंक यू सो मच, शब्बा खैर।